हेलो दोस्तों स्वागत है आपका बहुत बहुत हमारे यूटूब चैनल में तो फ्रेंड्स आज हम आपको बताने वाले हैं ऐसा गरेलू नुस्खा जैसे कि अगर आपके पेट में कब्स है और जब हमारे पेट में कब्स रहती है पेट अच्छे से साफ नहीं होता है तो हमें बबसीर की प्राब्वलम धीरे-धीरे होने लगती है और धीरे-धीरे बबसीर जो है हchn से जाधा बढ़ जाता है इसलिए हमें पेट को अपने अच्छे से साफ रखना चाहिए ताकि हमारे पेट में कॉंस्टिपेशन यानि के कब्ज बिल्कुल भी ना बने तो आज हम आपको कब्ज और पाइल्स की बीमारी से छुटकारा पाने का एक असरदार घरेलू नुसका शेयर करने वाली है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा और वीडियो को बिल्कुल भी इसकिप मत कीजिएगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं जिसमें आपको लेना होगा काली मिर्च काली मिर्च जो है ये हमारी वबसीर की प्राबलम को बहुत ही तेजी के साथ खतम करती है पाइल्स को यानि के और हमारे पेट में जो कब्स होती है कॉंस्टिपेशन उसको खतम करती है हमारा पेट अच्छे से साफ रहता है तो चलिए फ्रेंट्स आपको इसमें दूसरी चीज और क्या लेनी है दूसरी चीज आपको लेनी है केला केले की फायदे तो आप जानते ही होंगे केला जो है वो हमारे दुबले पतले शरीर को मोटा करने का भी काम करता है तो आईए आज हम आपको बताते हैं कि अगर आपके पेट में कब्स है कॉंस्टिपेशन है उसको आप किस तरीके से खातम करके अपने पेट को अच्छे से साफ रख सकते हैं केले के जरीए केले और सिर्फ काली मिर्च तो आईए जानते हैं कि आपको इसमें किस तरीके से इस इस तरीके से आप थोड़ी थोड़ी जगा पर काली मिर्स के दाने इसमें भर दीजिए इस तरीके से दोस्तों यह बहुत ही जादा इफेक्टिब नुस्खा है जो बिल्कुल देशी है और आजमाया हुआ है इससे काफी लोगों की जो है कब्स कॉंस्टिपेशन बबसीर सार चल्के को कवर करने के बाद आपको 10-15 मिनट के लिए इसको ऐसे ही रख देना है और फिर इसको चल्के को हटाने के बाद में आपको क्या करना है दोस्तों बहुत बढ़िया रेमेडी है आप इसको ज़रूर ट्राइक कीजिका तो दोस्तों यह हमारा इस तरीके से दिखाई बना लेने है यह देखे इस तरीके से यह हमारे बन चुके हैं अब आपको इसका इस्तिमाल किस तरीके से करना है दोस्तों जब आप सुबह सुबह खाली पेट उठेंगे ना तो दोस्तों आपको यह इसका पूरे केले को इस तरीके से बना करके रखना है और इसको खा लेन प्जूए जब एफिज एग झा झाते हैं।